नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में एक और bus stand बनकर हुआ तैयार, इन छह जिलों को होगा फायदा। आज सभी jewellery बाजार Bihar में हुए बंद। अब गले में दर्द, बुखार, सर्दी जुकाम वाले मरीजों की होगी पहचान। Bihar के शहरी इलाकों में 2000 महिलाओं को मिलेगा रोजगार। Bihar के Bhagalpur निवासी Akash singh का हुनर देखकर उड़े जजेस के होश। अब चले बढ़ते हैं Bihar के शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। नारी शक्ति के रूप में याद किया जाता है आज का दिन। आज देश भर में राष्ट्रीय बालिका दिवस या national girl child day मनाया जा रहा है, जो कि हर साल 24 January को ही मनाया जाता है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि पहली बार इसको बनाने की शुरुआत 2008 में हुई थी। महिला और बाल विकास मंत्रालय ने इस पहल की शुरुआत की थी। इस दिवस को मनाने का केवल एक ही उद्देश्य है कि बालिकाओं के प्रति समाज में फैले भेदभाव को खत्म करना और उनकी शिक्षा के प्रति लोगों को जागरूक करना। प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को 24 January के दिन नारी शक्ति के रूप में याद किया जाता है। इसी दिन इंदिरा गांधी ने पहली बार प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार संभाला था, इसीलिए इस दिन को राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। Bihar में एक और bus stand बनकर हुआ तैयार, इन छह जिलों को होगा फायदा। Bihar में अब एक नया bus stand बनकर तैयार हो गया है। मिली जानकारी के अनुसार यह bus stand गया जिले में बना है। पांच दशमलव चार चार करोड़ रुपए से बनाई गई bus stand जिले का चौथा bus stand होने वाला है। गया जिला मुख्यालय से नजदीक गया नवादा मार्ग पर रसुलपुर और गांव के पास इसका निर्माण किया गया है। जिला परिवहन पदाधिकारी विकास कुमार और गया सदर एसडीओ इंद्रवीर कुमार ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही बताया है कि मानपुर से नया bus stand बनाया गया है, इसे पंद्रह दिनों में चालू कर दिया जाएगा। फिलहाल मानपुर गौरक्षणी के, पा-, के पास स्थित bus stand में वाहनों का परिचालन किया जा रहा है। फिर bus stand को नई जगह पर शिफ्ट किया जाएगा। गया में अभी डेल्हा, गेबल बिघा, मानपुरी, सिकरिया मोड़ पर bus stand के इन चारों से अलग अलग जिलों के लिए बसों का परिचालन होता है। Bihar के Bhagalpur निवासी Akash singh का हुनर देखकर उड़े जजेस के होश। कलर्स चैनल पर हुनरबाज में Bihar के Bhagalpur निवासी Akash singh बतौर कंटेस्टेंट पहुंचे, जहां उन्होंने अपना हुनर तो दिखाया ही, साथ ही दर्शकों को भी भावुक कर दिया। आकाश ने बताया कि उन्होंने मुंबई में काफी स्ट्रगल किया है। उन्होंने शिवाजी पार्क में कई रातें गुजारी, जिस पर बतौर जज परिणीति चोपड़ा ने कहा कि उन्हें अब किसी भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। वहीं करण जौहर और मिथुन दा ने भी आकाश की खूब तारीफ की। हालांकि आकाश के पूरे परफॉर्मेंस के दौरान सभी जज काफी ज्यादा भावुक नजर आए। वहीं इस दौरान हर बिहारवासी को आकाश चोपड़ा पर फख्र करने की बात भी कही गई। आज सभी jewellery बाजार Bihar में हुई बंद। हाल ही में बाकरगंज में 14 करोड़ से ज्यादा की चोरी देखने को मिली थी, जिसके बाद ही सराफा कारोबारियों के बीच में एक गुस्से का माहौल देखने को मिल रहा है और पुलिस की लचर व्यवस्था के विरोध में सभी jewellery प्रतिष्ठान ने एक नई जंग छेड़ दी है, जिसके तहत ही आज सभी jewellery प्रतिष्ठानों को बंद करने का फैसला लिया गया। इसकी घोषणा प्रदेश के सराफा कारोबारी के संगठन ने बीते दिन ही कर दी थी। यह कारोबारी बाकरगंज लूटकांड में अपराधियों की गिरफ्तारी के साथ ही सामानों की रिकवरी की मांग और अपनी पुरानी मांगों को पूरा करने की डिमांड कर रहे हैं, जिसमें जीएसटी के बेस पर आर्म्स लाइसेंस jewellery market में पुलिस की, अ, टाइगर मोबाइल जवान की गश्ती और महीने में कम से कम एक बार पुलिस के साथ कारोबारियों के बीच बैठक को अनिवार्य करने की मांग भी की गई है।
Bihar के शहरी इलाके में 2000 महिलाओं को मिलेगा रोजगार। Bihar के शहरी इलाकों की महिलाएं अब रोजगार से सृजित होने वाली है, क्योंकि नए साल में केंद्र प्रायोजित डिजिटल इंडिया का दायरा Bihar में बढ़ने जा रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों में कॉमन सर्विस सेंटर का सफल संचालन के बाद अब इसकी शुरुआत शहरी निकायों में भी होने वाली है। उम्मीद है कि जुलाई तक शहरी निकायों में 2000 कॉमन सर्विस सेंटर का संचालन महिलाएं करेंगी। इसके जरिए डिजिटल प्लेटफॉर्म के इस्तेमाल के साथ ही महिला सशक्तिकरण का मकसद भी आसानी से पूरा हो सकेगा। सीएससी की बागडोर महिलाओं के हाथ में सौंपने की आधी आबादी तक इन सेवाओं का विस्तार काफी ज्यादा सहजता से होगा। इसको लेकर सूचना एवं प्रौद्योगिकी मंत्री जीवेश कुमार ने अपनी जानकारी साझा कर दी है। अब गले में दर्द, बुखार, सर्दी, जुकाम वाले मरीजों की होगी पहचान। कोविड 19 की तीसरी लहर Bihar समेत देश भर में देखने को मिल रही है। इन सब के बीच कोविड 19 के लक्षण, जिसमें सर्दी, जुकाम, बुखार और गले में दर्द जैसी समस्या रहती है, इससे पीड़ित मरीजों की पहचान की जाएगी। इसकी सूची तैयार करने का निर्देश स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी कर दिया गया है। इसके अलावा टीकाकरण से वंचित रह गए बुजुर्गों की पहचान भी अब होने वाली है। इसको लेकर फरवरी के पहले सप्ताह से विशेष अभियान चलाया जाएगा। इसमें नियमित टीकाकरण से वंचित दो साल तक के बच्चों की पहचान भी की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग ने इसको लेकर अपनी तैयारी तेज कर दी है। Civil surgeon doctor Vibha Singh ने इस बात की जानकारी दी है। Bihar के जिले में दो अलग अलग स्थानों से 80 लाख रुपए के विदेशी शराब बरामद। Bihar में पूर्ण शराबबंदी लागू है, लेकिन इसकी सच्चाई क्या है इससे आप भी जरूर वा-, वाकिफ होंगे। हालांकि सरकार की तरफ से शराबबंदी कानून को सख्ती से लागू करवाए जाने को लेकर लगातार प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी शराब कारोबारी नए नए हथकंडे अपनाकर भयमुक्त होकर शराब का कारोबार करने में जुट गए हैं। इसी क्रम में औरंगाबाद जिले में दो अलग अलग जगह से भारी मात्रा में ट्रक पर लदे विदेशी शराब बरामद किए गए। पहला मामला Bihar झारखंड के बॉर्डर पर एरका चेक पोस्ट पर उत्पाद विभाग की टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर एक सीमेंट होने वाली ट्रक को पकड़ा। वहीं ट्रक चालक छपरा जिले के निवासी संजीव कुमार प्रसाद और सहचालक रोहतास जिला निवासी पप्पू कुमार को गिरफ्तार किया गया। 26 January को लेकर प्रशासन हुई सतर्क। Bihar की राजधानी पटना में 26 January को लेकर के प्रशासन अलर्ट मोड में देखने को मिल रही है। गणतंत्र दिवस के दौरान किसी भी तरीके की सुरक्षा में चूक ना हो, इसको लेकर पटना पुलिस की टीम की तरफ से पटना के मुख्य मार्ग पर सघन जांच अभियान चलाई जा रही है। इसी कड़ी में एसपी सचिवालय काम्या मिश्रा के नेतृत्व में पटना के बेली रोड पर सघन वाहन चेकिंग अभियान भी चलाया गया है। गणतंत्र दिवस से पहले चलाए गए सघन वाहन चेकिंग अभियान के दौरान पटना के शास्त्री नगर क्षेत्र के बेली रोड से गुजरने वाले हर संदिग्ध वाहनों की जांच की गई। इस दौरान पुलिस की टीम ने एक शराबी को भी दबोचा है। दूसरी तरफ राजधानी में लगातार आपराधिक घटनाओं में इजाफा देखने को मिल रहा है, जिसके बाद जांच अभियान चलाया जा रहा है। Bihar के पंचायत प्रतिनिधियों को अगले महीने मिलेगा मासिक भत्ता। Bihar के सभी पंचायत प्रतिनिधियों और ग्राम कचहरी प्रतिनिधियों को अगले महीने मासिक भत्ता मिलने वाला है। इसको लेकर सरकार की तरफ से बहत्तर करोड़ बत्तीस लाख जिलों को भेज दिया गया है। पंचायती राज विभाग ने सभी उप विकास आयुक्त, मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी और जिला पंचायती राज पदाधिकारियों को 23 फरवरी तक मासिक भत्ता उपलब्ध करवाने का निर्देश भी जारी कर दिया है। जिला परिषद अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, प्रखंड प्रमुख, उप प्रमुख, मुखिया, उप मुखिया, सरपंच, उप सरपंच, वार्ड सदस्य, ग्राम कचहरी के पंच, पंचायत समिति सदस्य और जिला परिषद सदस्य के अकाउंट में मासिक भत्ते की राशि ट्रांसफर कर दी जाएगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि 15 दिसंबर 2021।
तक जो भी जनप्रतिनिधि रहे हैं, उनके बकाया मासिक भत्ता को जल्द से जल्द देने का निर्देश दिया गया है। भाजपा नेताओं को कुशवाहा ने दी दो टूक नसीहत। इन दिनों जदयू और भाजपा के बीच में कहासुनी का मंजर देखने को मिल रहा है। हालांकि दोनों दलों की तरफ से कई लोग ने सभी कार्यकर्ताओं से धैर्य रखने की बात जरूर कही है, साथ ही अनर्गल बयानबाजी नहीं करने की भी नसीहत दी है। इसी बीच अब जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने भाजपा को दो टूक नसीहत दी है, जिसके तहत बीते दिन मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि पार्टी का जो मुद्दा है वो पार्टी का मुद्दा है, चाहे वो जातीय जनगणना का विशेष राज्य के दर्जे का हो या फिर इस मामले में पार्टी का स्टैंड बिल्कुल क्लियर है। Bihar को विशेष राज्य का दर्जा चाहिए, जब तक विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिलेगा तब तक Bihar को विकसित राज्य नहीं बनाया जा सकता। वहीं इस दौरान जातिगत जनगणना के बारे में भी उन्होंने साफ साफ कहा कि जातीय जनगणना आज की तारीख में बहुत ही आवश्यक है। भाजपा को Mukesh Sahni ने एमएलसी चुनाव को लेकर दिया जवाब। Bihar में जल्द ही 24 सीटों पर एमएलसी का चुनाव होने वाला है। Bihar के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने भी बीते दिन ये स्पष्ट कर दिया है कि उसे चुनाव में मंत्री Mukesh Sahni को पार्टी की तरफ से एक भी सीट देने पर विचार विमर्श नहीं किया गया है, जिस पर ही अब Mukesh Sahni ने जवाब दिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि फिलहाल उत्तर प्रदेश के चुनाव को लेकर वो व्यस्त है। Bihar में होने वाले एमएलसी चुनाव को लेकर उनकी भाजपा से कोई फिलहाल बातचीत नहीं हुई है। हमारी पार्टी की मांग चार सीटों की होगी, अगर चार सीटों पर बात नहीं बनती तो हम सभी चौबीस सीटों पर अपने प्रत्याशियों को जरूर उतारेंगे। Bihar विधान परिषद चुनाव की लड़ाई में अब Oweshi की पार्टी भी उतरेगी मैदान में। Bihar में होने वाले विधान परिषद के चुनाव को लेकर भले ही कोई आधिकारिक रूप से तारीखों की घोषणा नहीं की गई हो, लेकिन राजनीतिक पार्टियों के बीच में इसको लेकर तैयारियां तेज कर दी गई है। यही कारण है कि हर कोई अपनी दावेदारी पेश करने में जुट गया है। इस लिस्ट में अब तक जदयू, भाजपा, राजद जैसे कई नाम सामने आ रहे थे, लेकिन अब असदुद्दीन Oweshi की पार्टी एआईएमआईएम का भी नाम सामने आया है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान ने इस बात की घोषणा की है। साथ ही बताया कि उनकी पार्टी उपचुनाव के साथ विधान परिषद चुनाव में भी सभी सीटों पर अपने प्रत्याशियों को उतारने वाली है। बीते दिन किशनगंज में आयोजित प्रेस वार्ता में अख्तरुल इमाम ने कहा कि विधानसभा चुनाव में सीमांचल किशनगंज में पार्टी को बड़ी सफलता मिलती है और पूरे Bihar में इसका विस्तार करने की तैयारी हो रही है। देश भर में पिछले 24 घंटे में कोविड 19 के मामलों में दिखी गिरावट। देश भर में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या में लगातार उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। हालांकि बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जो मामले सामने आए हैं उसमें थोड़ी राहत जरूर देखने को मिली है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार देश में पिछले 24 घंटे में तीन लाख छह हजार चौसठ नए कोरोना मामले सामने आए हैं। हालांकि देश में आज बीते दिन से सत्ताईस हजार चार सौ उनहत्तर कम मामले सामने आए हैं। इससे पहले देश में कोरोना वायरस के तीन लाख तैंतीस हजार पांच सौ तैंतीस मामले सामने आए थे। वहीं पिछले चौबीस घंटे में दो लाख तैंतालीस हजार चार सौ पंचानवे ठीक भी हो गए हैं, लेकिन अभी भी बाईस लाख उनचास हजार तीन सौ पैंतीस लोग कोरोना वायरस से संक्रमित हैं। कुल एक्टिव मामले पांच दशमलव छह नौ फीसदी है। एक दिन में कोरोना वायरस के लिए चौदह लाख चौहत्तर हजार सात सौ तिरपन सैंपल टेस्ट किए गए, जिनमें बीस दशमलव सात पांच फीसदी लोग संक्रमित पाए गए हैं। कॉमेडी शो पर खूब मस्ती करने आ रहे हैं भोजपुरी सितारे। द कपिल शर्मा शो के नए एपिसोड में भोजपुरी इंडस्ट्री के कई कलाकार खूब धूम मचाते नजर आने वाले हैं। कपिल शर्मा शो में भोजपुरी स्टार वाले एपिसोड का फ़िलहाल प्रोमो सामने तो नहीं आया है, लेकिन उससे पहले ही कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। तस्वीरों में साफ़ देखा जा सकता है कि भोजपुरी कलाकार दिनेश लाल यादव, आम्रपाली दुबे और रानी चैटर्जी एंटरटेनमेंट का तड़का लगाने के लिए कपिल शर्मा शो पर आ रहे हैं। दिनेश लाल यादव ने अपने सोशल मीडिया पर कपिल शर्मा के साथ कई तस्वीरें शेयर की हैं। कपिल शर्मा और निरहुआ फ़ोटो में मुस्कुराते हुए नज़र आ रहे हैं। एक्ट्रेस आम्रपाली दुबे ने भी कपिल शर्मा शो के सेट की तस्वीरों को शेयर किया है, जिसमें कलाकार मस्ती करते हुए दिखाई दे रहे हैं। पांचवी बार भारत का सुपड़ा साउथ अफ्रीका के खिलाफ हुआ साफ़। केएल राहुल की कप्तानी में भारतीय टीम को दक्षिण अफ्रीका दौरे पर वनडे सीरीज़ में क्लीन स्वीप का सामना करना पड़ा। इस सीरीज़ से पहले भारत को टेस्ट सीरीज़ भी साउथ अफ्रीका के खिलाफ गंवानी पड़ी थी। इस जीत के साथ ही मेजबान टीम ने तीन शून्य से भारत का सुपड़ा साफ़ कर दिया। हालाँकि यह पहली बार नहीं है जो भारतीय टीम इतनी बुरी तरीके से हारी है, बल्कि यह पांचवी बार है जो भारत को तीन या उससे अधिक मैच की वनडे सीरीज़ में क्लीन स्वीप झेलना पड़ा है। वहीं अब कप्तान केएल राहुल ने इस हार के बाद सब कुछ ठीक रहा, बल्लेबाजों पर फोड़ा है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि दीपक ने हमें मौका दिया था कि हम मैच जीत सकते हैं, लेकिन इससे हमें सीखेंगे कि हमने कई गलतियाँ की हैं। हमारा शॉट का चयन गलत था, जो सबने देखा। हमने सही प्रदर्शन किया, लेकिन इसे लंबे समय तक कायम नहीं रख पाए और इसलिए हमारा रिज़ल्ट ऐसा रहा। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूज़र ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूज़र का कमेंट हमें अच्छा लगा है, उनके नाम है प्रमोद कुमार, सतीश कौशिक, आम्रपाली सिंह, दिलशाद आलम, प्रभात सिंह, पुष्कर कुमार, सत्यम सिंह, दिलजीत सिंह, Akash singh, शिवजीत सिंह, प्रभा कुमारी, शिवानी सिंह, आलोक कुमार, अभय कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में आपराधिक मामलों को रोकने के लिए पुलिस की तरफ़ से उठाए जा रहे कदम से आप संतुष्ट हैं या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएँ। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।